REET result के बाद बड़ा खुलासा, रीट परीक्षा के देखे टॉपर्स की लिस्ट। जी हां दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं रीट परीक्षा के टॉपर्स की लिस्ट की कौन-कौन अभ्यर्थी जो है रीट परीक्षा में कितने नंबरों के साथ टॉपर्स रहे हैं। साथ ही दोस्तों ये भी बात करेंगे कि Reet level 1 में टॉपर के कितने नंबर आए हैं, साथ ही Reet Level 2 में टॉपर के कितने अंक हासिल किए हैं। इसी के अलावा कट ऑफ के बारे में भी बात करेंगे कि इस बार कट ऑफ जो है कम जाएगी या ज़्यादा जाएगी। अभ्यर्थियों के काफ़ी अभ्यर्थियों के नंबर भी कम हुए हैं, किस कारण से नंबर कम हुए हैं, तमाम सवालों के जवाब इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। तो प्लीज़ वीडियो के लिए नीचे दिए गए रेड सब्सक्राइब के बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब रखिएगा, पास में बेल घंटे के निशान को दबा के और नोटिफिकेशन को ऑन जरूर रखिएगा। और जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। सबसे पहले बात करते हैं राजस्थान अध्यापक पात्रता परीक्षा यानी कि लेवल 2 के टॉप कैंडिडेट्स की। तो सबसे पहले नंबर 1 पर करण सिंह यानी कि kirat singh रहे हैं, जिनके 146 अंक आए हैं श्री गंगानगर से। उसके बाद दूसरे नंबर पर रहे हैं सुरभि पारिक 146 अंकों के साथ जो बीकानेर से हैं। उसके बाद तीसरे नंबर पर रहे हैं नायबा राम, जी हाँ दोस्तों, इनके भी 146 नंबर आए हैं जो राजसमंद से हैं। उसके बाद जो अभ्यर्थी हैं उनके 145 नंबर देखने को मिले हैं। काफ़ी अभ्यर्थी हैं जैसे अजमेर से, चित्तौड़गढ़ से, जयपुर से, उसके बाद नागपुर से, बीकानेर से, और उसके बाद जो है विकास यादव 144 नंबर अजमेर से। उसके बाद जितने भी अभ्यर्थी आप देख सकते हैं 144 अंक भी काफ़ी अभ्यर्थियों के यहाँ पे जो है आपको दिखाई दे रहे होंगे। तो इस तरीके से जो है ये टॉपर्स के लिस्ट आप देख सकते हैं, कितने कितने अंक जो है यहाँ पे टॉपर्स ने हासिल किए हैं। उसके बाद लेवल 1 की बात करें तो लेवल 1 में आप देख सकते हैं टॉप कैंडिडेट्स की लेवल 1 यानी कि एसटीसी की, तो एसटीसी में अजय वैष्णव के नंबर आए हैं 148 जो अजमेर से हैं, टॉपर्स के 148 अंक आए हैं 150 में से। उसके बाद 148 एक और स्टूडेंट है गोविंद सोनी, उनके भी 148 आए हैं जो उदयपुर से हैं। उसके बाद हम बात करें तो लगभग देख सकते हैं 146 आए हैं काफ़ी अभ्यर्थियों के। उसके बाद 145 भी काफ़ी अभ्यर्थियों के अंक आए हैं। उसके बाद देख सकते हैं 148, 147, 145, इस तरीके से आप जो है यहाँ पे देख सकते हैं नंबर अभ्यर्थियों के टॉपर्स के कितने कितने अंक आए हैं इस बार रीट के अंतर्गत। दोस्तों कट ऑफ की बात करें तो कट ऑफ को लेकर मैंने पहले भी वीडियो बना दिया है, इस बार भी मैं आपको बता दूं कट ऑफ जो है एवरेज कट ऑफ रहने वाली है लगभग जो है 115 से लेके और 125-30 के समथिंग इसके बीच में कट ऑफ रहेगी हर सब्जेक्ट की। तो अगर इसके बीच में आपका स्कोर है तो आप सेफ जोन में हैं। इसके अलावा दोस्तों बिल्कुल एग्जैक्ट कट ऑफ जो है हम आपको एक दो दिन में उपलब्ध कराएंगे। हमने एक ट्रेंड चलाया हुआ है, आप इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में भी आप बता सकते हैं आप किस सब्जेक्ट से हैं, किस कास्ट से हैं और कितने नंबर आपके रीट के अंतर्गत स्कोर आ रहा है लेवल 1 में या लेवल 2 में।
तो वीडियो के नीचे दिए गए रेड सब्सक्राइब के बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब रखिए, पास में बेल घंटे के निशान को दबा के नोटिफिकेशन को ऑन रखिएगा और जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। रीट परीक्षा में हाईकोर्ट को लेकर जो भी डिसीजन आएगा उसके बारे में भी आपको इसी चैनल पर जानकारी दी जाएगी। इसके लिए आप चैनल के साथ जुड़े रहिएगा।